नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है अनमोल मित्तल और शुरुआत कर रहे हैं आज की वीडियो की। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि tradetron के अंदर हम अपनी खुद की strategy कैसे बना सकते हैं, कैसे बना करके हम उसके ऊपर काम कर सकते हैं, और ये बात हम करेंगे इसी वीडियो के अंदर। और इससे पहले भी हम tradetron के ऊपर दो वीडियो डाल चुके हैं। पहली वीडियो में हमने बात करी थी कि tradetron है क्या, उसका पूरा Introduction आपको दिया था। सेकंड वीडियो में हमने बात करी थी कि आप जिस भी ब्रोकर के साथ काम करते हैं, जैसे कि Zerodha है, Fyers है, एलाइस ब्लू है, जितने भी ब्रोकर्स है, बड़े-बड़े जो ब्रोकर्स हैं जिनके साथ भी आप काम करते हैं, तो ब्रोकर को tradetron के साथ कैसे जोड़े, क्योंकि भाई ट्रेड तो आपका वहीं जाएगा ना, ब्रोकर के पास जाएगा। तो tradetron तो एक algo trading प्लेटफॉर्म है, वो तो काम करने का, उसका तो काम करने का तरीका ये है कि वो बताएगा कि भाई कब ट्रेड लेना है, कब एग्जिट करना है, कब टारगेट लेना है, लेकिन काम तो ब्रोकर को इनडायरेक्टली और डायरेक्टली करना होता है, राइट। तो tradetron किस तरीके से हम ब्रोकर के साथ जोड़े, इसकी बात हम सेकंड वीडियो में कर चुके हैं। तो अगर ये पहली वीडियो, दूसरी वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो मेरा सजेशन ये है कि उन दोनों वीडियो का आप देख लीजिए, ताकि ये वाली वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आए। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से algo trading की अपनी खुद की strategy आप tradetron पे बना सकते हैं। साथ ही साथ हम ये भी दिखाएंगे आपको कि हमने हाल ही में एक strategy बनाई थी, उसकी क्या बैक टेस्ट के उसके रिजल्ट है वो हम आपको दिखाने वाले हैं। और वो जो strategy है इंट्राडे बेस्ड strategy है और ऑप्शंस के ऊपर वो पूरी strategy चल रही है, वो हम आपको दिखाने वाले हैं कि क्या उसके रिजल्ट आए हैं और क्या उसके अंदर प्रॉफिट लॉस आपको आया है। चलिए लॉगिन कर लेते हैं tradetron को और देखते हैं उस strategy को कि किस तरीके के प्रॉफिट लॉस आए हैं। तो यहाँ पर देखिए डैशबोर्ड पे हम आगे हैं, डैशबोर्ड के बाद हम जाते हैं डेप्लॉयड में। डेप्लॉयड में वो सभी strategies आपको दिखेंगी जो आपने लाइव करी हुई है। तो यहाँ पर देखिए अ, हमने बैक टेस्टिंग कर रहे थे यहाँ, अ, पेपर trading में लाइव करके, और यहाँ पर आपको कुछ रिजल्ट दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ देखिए काउंटर में देखिए आपको ये, अ, वन से लेकर के ट्वेंटी वन तक दिख रहा है, यानी इक्कीस trading डे तक ये strategy चली है और ट्वेंटी वन जो trading इसके अंदर हुई है उसके फाइनल रिजल्ट ये है कि इसके अंदर छः हज़ार, आप नीचे देखिए सारे ट्रेड्स आपको दिख रहे हैं जिनमें भी प्रॉफिट लॉस आया, ये सारे ट्रेड्स आपको यहाँ दिख रहे हैं। और फाइनल जो रिजल्ट आया वो ये था इक्कीस दिन की trading करने के बाद कि इसमें मुनाफा आया छः हज़ार तीन सौ बावन रुपये का, राइट, six thousand three hundred fifty two rupees का यहाँ पर प्रॉफिट आया। तो strategy जो है वो काम करती हुई दिखाई दे रही है, यहाँ पर प्रॉफिट आ रहे हैं। अगर हम इसका ग्राफ देखेंगे तो उससे भी आपको आइडिया लगेगा कि किस तरीके के रिजल्ट है। चलिए एक बार ग्राफ देखते हैं और यहाँ देखते हैं, ये देखिए तो ये आपको दिख रहा है, ये आपको प्रॉफिट्स दिख रहे हैं। जैसे जैसे लाइन ऊपर जाती जाएगी तो आपका जो जो प्रॉफिट है वो आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। जैसे ही नीचे आती दिखाई देगी तो यानी जो आपका प्रॉफिट है वो कम हो रहा है और ये जो बीच का आपका ब्रेक इवन पॉइंट है वो आपका प्रॉफिट लॉस है। जैसे ही इस लाइन से नीचे ये लाइन आएगी यानी आप लॉस में जाना शुरू कर देंगे और जैसे ही इस लाइन से ऊपर ये रहेगी यानी आप प्रॉफिट में। तो यहाँ पर जो ग्राफ है वो दिख रहा है कि स्टार्टिंग में चौप ही रहा, लेकिन धीरे धीरे करके strategy ने काम करा और यहाँ पर आप ऑल ओवर यहाँ प्रॉफिट दिख प्रॉफिट में है 21 डे की trading करने के बाद। अब ये strategy क्या है इसको ज़रा समझते हैं, ये option वाली strategy क्या है और क्या इसके अंदर यूज़ किया गया है इसको समझेंगे। और साथ ही साथ जिस तरीके से strategy बनाई गई है उसके साथ आपको ये भी समझ में आएगा कि किस तरीके से हम strategy अपनी खुद की बना सकते हैं। तो दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। तो चलते हैं, एक सेकंड यहीं से एडिट हो जाएगा। यहीं पर देखिए थ्री डॉट दिख रहे हैं और एडिट पे क्लिक करते हैं तो ये पूरी strategy जो है आ जाएगी आपके सामने और समझते हैं strategy क्या है। देखिए बड़ी सिंपल सी हमने यहाँ कंडीशन लगाई है, उस कंडीशन को समझेंगे और साथ ही साथ आप ये भी समझिएगा कि किस तरीके से क्रिएट की गई। जैसे जैसे क्रिएट की गई है वैसे वैसे आप अपनी खुद की strategy क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यहाँ दिख रहा है, जब हम strategy पे ऊपर जाते हैं देखिए फर्स्ट में क्या दिखता है, strategy का नाम। आप कोई भी नाम यहाँ डाल सकते हैं जो आपको डालना है। आपको कोई टैग डालने हैं कि किस बेस्ड के ऊपर strategy बनी है, बुलिश है, बेरिश है, एसआईपी है, मोमेंटम, ट्रेंड फॉलोइंग, जो भी टैग्स आपके सूटेबल हो वो आप डाल दीजिए। डिस्क्रिप्शन पे जो भी आपको डालना हो आप डाल सकते हैं। उसके बाद देखिए आप शुरुआत होती है set number one. Set number one का क्या मतलब है, यानी यहाँ पर आपकी जो एंट्री कंडीशन है वो सेट वाइज चलती है। अगर आप कहते हैं कि भाई RSI इस लेवल को क्रॉसेस अबव कर दे तो आप एक उसका सेट बना सकते हैं और उसमें बता सकते हैं कि किन किन स्टॉक पे आपको ट्रेड लेना है। और इसी तरीके से आपको एक सेकंड सेट बनाना है एमएसीडी के ऊपर, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेट बनाकर कंबाइंड कर सकते हैं और ये उस हिसाब से काम करता रहेगा। तो सेट नंबर वन में हमने एक सिंपल सी कंडीशन दी है, वो सिंपल सी कंडीशन क्या है जरा समझते हैं। और जो सेट होता है उसमें दो चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिलेगी। ये देखिए आपको समझना है, जब आप अपनी खुद की strategy क्रिएट करेंगे tradetron पर तो ये चीज़ बड़ी काम आएगी। तो देखिए सेट नंबर वन, उसमें हमने यहाँ दिया है कि एंट्री, भैया एंट्री कब लोगे, तो यहाँ पर हमें पहले डालना है कंडीशन। फर्स्ट है कि हमें कंडीशन डालना है, सेकंड हमें ये बताना है कि किस चीज़ के ऊपर पोजीशन लोगे और कैसी पोजीशन होगी। मान लेते हैं कि हमने यहाँ कंडीशन डाली थी कि RSI जैसी थर्टी के ऊपर जाए हम बाय करेंगे, लेकिन हमें साथ में ये भी बताना है कि किस चीज़ को बाय करोगे। भैया पीएनबी खरीदोगे, एसबीआई खरीदोगे या शॉर्ट करोगे, बाय करोगे, क्या करोगे, तो वो चीज़ हमें यहाँ पोजीशन में बतानी होती है। ठीक है, ये बात मुझे लगता है आपको समझ में आ गई। तो जो हमारी अब जो कंडीशन है वो क्या है, यानी भैया एंट्री कंडीशन क्या है, तो ये बड़ी सिंपल रखी है और बड़ी अटपटी सी भी लग सकती है काफ़ी लोगों को, ज़रा समझ लेते हैं ये है क्या। तो यहाँ पर देखिए जो हमने कंडीशन है वो ये रखी है कि जैसी जो टाइम है जैसे समय है सुबह का, आप देखिए जो टाइम है, जैसे ही 9.25 हो जाएंगे वैसे ही हम एंट्री करेंगे। बस ये strategy है, कोई RSI यूज़ नहीं करा, कोई एमएसीडी यूज़ नहीं करा, कुछ भी यूज़ नहीं करा। भैया 9:25 होते ही हमें ट्रेड लेना है, बस ये कंडीशन है। टाइम बेस्ड strategy है, टाइम बेस्ड एंट्री कंडीशन है। 9:25 होते हमें ट्रेड लेना है। कोई हमने बाय का सिग्नल, कोई हमने बुलिश सिग्नल नहीं देखा, कोई बेरिश सिग्नल नहीं देखा, सिर्फ ये strategy यहाँ पर बनाकर डाल दी है कि 9:25 हो जाए, जैसे ही जैसे 9:25 हो जाएंगे, कंप्लीट हो जाएंगे, हम ट्रेड लेंगे। तो ये हमने डाल दी कंडीशन। अब हमें tradetron को बताना है कि भैया क्या ट्रेड लोगे। 9:25 तो चलो हो गए, 9:25 बज गए, 9:25 बजने के बाद अब क्या लेना है आपको, वो आपको बताना है पोजीशन के अंदर। तो अगर आप यहाँ देख रहे हैं तो हमने पोजीशन पे यहाँ डाल दिया है कि भैया 9:25 जैसी हो जाए तो हम क्या करेंगे, सेल करेंगे nifty 50 का जो एट द मनी की nifty 50 का कॉन्ट्रैक्ट है, यानी एट द मनी का जो nifty 50 का कॉन्ट्रैक्ट है उसको हम सेल करेंगे और call को हम सेल करेंगे, और ये वीकली एक्सपायरी वाला जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट है वो होगा, यानी वीकली एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट call हम सेल करेंगे। सेल करने का मतलब क्या होता है, राइट करना, यानी इसके अंदर हमें प्रीमियम मिलता है, प्रीमियम देना नहीं पड़ता, प्रीमियम मिलता है। तो यहाँ हम थीटा गेन करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रीमियम गेन करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ हम इसको ये भी कह रहे हैं कि हम call तो सेल करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ भैया हम put को भी सेल करेंगे। सेम चीज़ nifty 50 की put होगी, एट द मनी हमारा कॉन्ट्रैक्ट होगा, वीकली एक्सपायरी यानी एक्सपायरी जो वीकली एक्सपायरी वाला कॉन्ट्रैक्ट है वो हम लेंगे और उसको सेल कर देंगे। ये दोस्तों हमने कंडीशन डाली है बिल्कुल सिंपल, 9:25 जैसे ही हो जाए भैया दोनों चीज़ें सेल होना हो जानी चाहिए एट द मनी की। और ये सारी चीज़ आप पोजीशन पे ऐड करते हैं, ऐड करना बड़ा सिंपल है। देखिए साथ ही में आपको ऐड का बटन दिया गया है, जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ तो आप बताइए कि भाई क्या पोजीशन लेनी है, बाय करना है, सेल करना है, आप यहाँ डालिए और यहाँ पर डालिए एक्सचेंज क्या है, एनएससी है, उसके बाद टाइप डालिए क्या है, अंडरलाइन क्या है वो आप यहाँ डालिए, सीएनसी लेना है, एमआईएस लेना है, ये आप डालिए, एट द मनी है, ये देखिए ये आप यहाँ डाल सकते हैं, करंट वीक या मंथली बेस्ड है वो आप यहाँ डाल सकते हैं, क्वांटिटी यहाँ डाल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ आप डाल के ऐड करेंगे तो ऐड हो जाएगी, आप ऑटोमेटिक ये पोजीशन लेगा जैसे आपका 9:25 हो जाएगा। ये कंडीशन है। यहाँ आप अपनी कंडीशन किसी भी तरीके की बना सकते हैं, भाई RSI crosses अबव करे, एमएसीडी का कोई सिग्नल हो या मूविंग एवरेज का कोई सिग्नल हो या आपकी कोई अपनी पर्सनल जो भी strategy है वो यहाँ कंडीशन में डालिए और जिस चीज़ के ऊपर ट्रेड लेना है वो पोजीशन पे डालिए। जब आप ये दोनों काम कर लेंगे आपका सेट नंबर 1 पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा, आपके एंट्री कंडीशन पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी। अब एंट्री दोस्तों हो गई, अब बात करेंगे कि भैया स्टॉप लॉस और टारगेट क्या होगा, वो कैसे डालें। तो वो दोस्तों आता है रिपेयर वंस में। रिपेयर वंस में आप डालेंगे कि कब कौन सी कंडीशन मैच होने पर आप एसएल लेंगे, कब कौन सी कंडीशन मैच होने पर आप क्या लेंगे, टारगेट लेंगे और एसएल लेंगे, यानी स्टॉप लॉस और टारगेट, वो आप यहाँ डालेंगे। और यहाँ पर डालने के लिए भी यहाँ देखिए दो कंडीशन यहाँ दे दी है, जैसे कि देखिए एक कंडीशन ये है और एक कंडी एक कंडीशन ये, एक कंडीशन ये है। यानी फर्स्ट कंडीशन पे हम बात कर रहे हैं, या हम बात कर रहे हैं कि कंडीशन क्या है, भाई कंडीशन बता दो कि कंडीशन क्या है। पोजीशन पे हम बताएंगे कि किस चीज़ पे हमें क्या करना है। मान लेते हैं कि हमने कोई call सेल करी हुई थी, तो यहाँ हमें बताना पड़ेगा कि जो हमने call सेल करी हुई थी अब उसको बाय कर लो, और जो हमने put सेल करी हुई थी उसको भी बाय कर लो, तो तभी तो हमारा सौदा कंप्लीट होगा, तभी सौदा कटेगा। तो वो चीज़ आप पोजीशंस में बताते हैं। तो वही जैसे ऊपर हमने बात करी थी बिल्कुल उसी मेथड के अनुसार हमें अब कंडीशंस बतानी है कि भैया कब हमें ट्रेड में से एग्जिट होना है, कब हमें अपना प्रॉफिट या कब हमें अपना लॉस बुक करना है। तो यहाँ पर हमने कंडीशन डाल दी है, जैसे कि देखिए एलटीपी, हमने यहाँ डाला है एलटीपी, और जैसे ये माइनस ट्वेंटी हो जाए, जो भी हमने ट्रेड लिया है, जब भी हमने ट्रेड लिया है उसकी जो भी वैल्यू होगी, जैसे ये माइनस ट्वेंटी हो जाए वैसे हम एग्जिट कर देंगे। और सेकंड हमने कंडीशन डाली है, जैसे ही वो प्लस ट्वेंटी हो जाए वैसे हम एग्जिट कर देंगे। बस ये दो कंडीशन हमने डाल दी है। उसके बाद यहाँ देखिए एंड और और में बड़ा फर्क है, हमने यहाँ पर और पे क्लिक करा हुआ है। क्यों? और का मतलब यह होता है कि दोनों में से कोई भी एक कंडीशन मैच हो जाए, और एंड का मतलब हो जाए, एंड का मतलब दोस्तों होता है कि जब भी दोनों कंडीशन एक साथ मैच होगी, यानी दोनों कंडीशन एक साथ मैच होनी चाहिए, जब तक दोनों मैच नहीं होगी तब तक ट्रेड तब तक ट्रेड नहीं होगा, मतलब ट्रेड नहीं बनेगा, एग्जिट नहीं होगा, आपका कंप्लीट नहीं होगा सौदा। तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान रखें कि एंड और और में क्या फ़र्क है। तो यहाँ पर ये कंडीशन में डाल दी है, और उसके बाद हमने पोजीशन पे क्या डाला है जरा इसको समझिए। पोजीशन पे हमने यहाँ पर दोस्तों डाला है कि यहाँ पर हम बाय कर लेंगे nifty फिफ्टी की जो call हमने सेल करी थी उसको हम बाय कर लेंगे, यानी call वाला जो हमारा सौदा है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। अब हमने put भी सेल करी है, उस पर क्या करना है, तो उसके अंदर हमने एक अनदर कंडीशन यहाँ नीचे डाली है, इसको ज़रा समझिएगा। यहाँ देखिए रिपेयर वंस में हमने एक और चीज़ डाल दी है, यहाँ देखिए कंडीशंस प्लस पोजीशन दोनों आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ देखिए यहाँ भी बिल्कुल सेम रखा है हमने, बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। माइनस और प्लस ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस और टेन प्लस रखा है। यहाँ देखिए एल टी पी जो हमारा trading इंस्ट्रूमेंट है, यानी जैसे ही वो माइनस ट्वेंटी नंबर जो है माइनस ट्वेंटी हो जाएगा, जो भी कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू है वो माइनस ट्वेंटी हो जाएगी, तो, तो हम एग्जिट करेंगे। और जो एल टी पी है अगर वो प्लस टेन हो जाता है तब हम एग्जिट करेंगे। दोनों में से कोई भी कंडीशन मैच हो जाएगी, हम अपना ट्रेड ख़त्म करेंगे, एग्जिट करेंगे। तो ये हमने कंडीशन डाल दी। साथ में हमें पोजीशन में बताना है कि भैया कौन सी कौन सी चीज़ को आप ख़त्म करोगे, यानी कौन सा सौदा आप अपना काटोगे, उसको हमें बताना है। तो हमने इसको बोल दिया कि हम बाय कर लेंगे nifty फिफ्टी की जो हमने कॉन्ट्रैक्ट लिया है वीकली एक्सपायरी वाला, उसका जो put जो हमने लिया है उसको हम बाय कर लेंगे, यानी सौदा हमारा कंप्लीट हो जाएगा। पहले हमने सेल करा था, अब हम इसको बाय करके अपने सौदे को कंप्लीट करेंगे। और ये सारी चीज़ आप देखिए, ऐड का जो बटन साइड में दिया गया है उस पर आप क्लिक करके ये सारी चीज़ आप ऐड कर सकते हैं कि बाय क्या करना है, सेल क्या करना है, वो सारी चीज़ आप यहाँ बता सकते हैं। चलिए उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिया गया है यूनिवर्सल एग्जिट। इसको भी ज़रा समझ लेते हैं, ये यूनिवर्सल एग्जिट क्या होता है। देखिए हमने पूरी strategy हमारी बना ली है, वो पूरी strategy कंप्लीट हो गई है, लेकिन हमें एक अलग से एक यूनिवर्सल एग्जिट डालना है, तो वो भी आप डाल सकते हैं। और ये बड़ा ज़रूरी होता है जब आप money management and risk and reward ratio के साथ अच्छे से trading करना पसंद करते हैं, तो ये बड़ा ज़रूरी है। तो यहाँ देखिए एडिट पे चलते हैं और समझते हैं कि क्या है। तो इसको भी बड़ा सिंपल रखा है, इसको क्या रखा है ज़रा ध्यान दीजिए, एक सेकेंड। ये देखिए, आप देखिए यहाँ पर क्या डाला हमने, जो प्रॉफिट एंड लॉस है, जो प्रॉफिट एंड लॉस है जैसे ही 2000 हो जाएगा वैसे हम एग्जिट करेंगे, फर्स्ट कंडीशन। सेकंड कंडीशन क्या है, जो प्रॉफिट एंड लॉस है जैसे ही साढ़े सात सौ हो जाएगा तब हम कंडीशन, तब हम अपना यूनिवर्सल एग्जिट कर देंगे, जितने भी ट्रेड ले रखे होंगे वो सारे बाहर करेंगे। और यहाँ पर देखिए जो यहाँ टाइम दिया गया है, टाइम का मतलब ये है कि जैसे कि हमने अभी शुरुआत में बात करी थी कि 1510 टाइम दिया गया है, तो यहाँ पर जो 1510 का मतलब ये है कि तीन बज के दस मिनट। देखिए यहाँ पर जो टाइमिंग होती है वो इसी तरीके से होती है, जैसे कि जो हमारे पास डाटा आता है, एक्सचेंज से डाटा आता है, उसके अंदर जो भी टाइमिंग होती है वो इसी हिसाब से होती है। मान लेते हैं आपको दस बज के तीस मिनट लिखना है तो कैसे लिखेंगे, दस वन ज़ीरो और तीस यानी थ्री ज़ीरो, अब बीच में कोई भी डॉट वगैरह कुछ नहीं आएगा। और यहाँ पर जो 24 आवर वाला जो फॉर्मेट होता है उसके हिसाब से चलता है। तो यह तीन बज के दस मिनट का मतलब यह है कि तीन बज के दस मिनट में हम हमारे सभी ट्रेड ओवर कर देंगे, ख़त्म कर देंगे। तो ये हमने अपना एक money management and risk and reward ratio maintain कर लिया है। और इसमें कोई भी कंडीशन कैसी भी हो, वो जितने भी ट्रेड होंगे आपके अकाउंट के अंदर वो सारे ख़त्म हो जाएंगे। और यहाँ पर आपका जो भी मैक्सिमाइज लॉस है, जो मैक्सिमाइज प्रॉफिट है, वो आपको अपने अकाउंट में दिखाई देगा, राइट। तो ये strategy थी दोस्तों, इसमें कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ये यूनिवर्सल एग्जिट आपका कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आती है एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग में देखिए इसमें आपको समझना ज़रूरी है और दो तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी है, अगर आपको समझेंगे तो बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आती है और काफ़ी वो परेशान होते हैं कि इसको कैसे शॉर्ट आउट करें। तो इसमें पहले आपको बताना है price execution one. Price execution one का मतलब क्या होता है। तो जैसे ही कोई एंट्री कंडीशन मैच हुई, तो कई बार ऐसा ज़रूरी तो नहीं कि भैया आपने अपनी एंट्री कंडीशन मान लेते हैं एसबीआई पे डाल दी 200 पे, अब एसबीआई सुबह सुबह वॉलेटाइल है, वो ऊपर नीचे हो रहा है तेज़ी से, तो ज़रूरी नहीं कि 200 में आपको मिल जाएगा, ऐसा हर बार तो होता नहीं। और ऑप्शंस में तो बहुत ज़्यादा ऐसा होता है, प्राइस बहुत जल्दी ऊपर नीचे फ्लक्चुएट होते हैं।
तो उसके अंदर आप देखिए जो एलटीपी है वो चार बार जो है एलटीपी पे ट्रेड लेने की कोशिश करेगा और पाँच टिक्स जो है इंक्रीज करने की कोशिश करेगा। ये कोशिश ये कर रहा है कि पाँच टिक इंक्रीज करने के बाद जो भी बेस्ट प्राइस हो वो आपको मिल जाए, यानी आपका ट्रेड बन जाए, बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे ना हो। और सेकंड प्राइस एग्जीक्यूशन पे यहाँ डाला हुआ है कि जैसे ही पाँच सेकंड का टाइम आउट हो जाए, जो भी प्राइस चल रहा होगा उसको मार्केट प्राइस के ऊपर एग्जीक्यूट कर लिया जाएगा। क्योंकि option जो है वो बहुत वॉलेटाइल होते हैं, हमेशा ऐसा नहीं होता कि जो हमने डाला है उसी के ऊपर ट्रेड ले लिया जाए। तो इस तरीके से हम प्राइस एग्जीक्यूशन अपने चेंज कर सकते हैं, डाल सकते हैं और यहाँ पर आप इस तरीके से इसको डिज़ाइन कर सकते हैं और आपको बेस्ट प्राइस मिलने की जो पॉसिबिलिटी है वो हमेशा रहेगी। उसके बाद देखिए नीचे आपको दिया गया है आ, इसमें जो इम्पोर्टेंट है कि trailing stop loss, trailing stop loss बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये एक्टिवेट हो जाएगा 2000 के बाद। जैसे 2000 हो जाएंगे उसके बाद देखिए जैसे वन रुपीज़ प्रॉफिट इंक्रीज़ होगा तो आपका जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो नीचे से यानी बॉटम से वन रुपीज़ इंक्रीज़ करना शुरू कर देगा, यानी आपका प्रॉफिट लॉक करना शुरू कर देगा कि आपको अब भैया लॉस नहीं हो सकता। अब यहाँ से या तो आप नो प्रॉफिट नो लॉस में निकलेंगे, थोड़ा बहुत अपना प्रॉफिट में निकलेंगे, या मैक्सिमाइज कितना भी हो सकता है। रिएक्टिव ऑन एग्जिट ऑर्डर, ये देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर इस वाले कॉलम को अगर आप देख रहे हैं तो रिएक्टिव ऑन एग्जिट ऑर्डर इसका क्या मतलब है। मान लेते हैं आपने ट्रेड ले लिया आज, आपके ट्रेड वगैरह जो भी था वो कंप्लीट हो गया, वो कंप्लीट होने के बाद मार्केट बंद हो गई साढ़े तीन बजे, ठीक है। मार्केट बंद होने के बाद अब ये जो आपने पूरी strategy बनाई है ये वापस कब एक्टिव होगी, तो वो आपको यहाँ डालना बड़ा ज़रूरी होता है। कई बार लोग इसको नहीं डालते हैं, कई बार लोग इसको थर्टी डे कर लेते हैं, तो तीस दिन के बाद ये strategy एक्टिव होगी। तो इसमें क्या होगा कि तीस दिन के बाद जब strategy एक्टिव होगी तो तीस दिन के बाद ट्रेड लेगा, या आप नेवर कर देंगे तो नेवर से बात नहीं बनेगी। तो यहाँ पर हमने क्या डाला है कि बारह घंटे डाल दिया है। बारह घंटे से क्या होगा, ट्वेल्व आवर्स से क्या होगा कि साढ़े तीन बजे मार्केट क्लोज होगी, सुबह यानी साढ़े तीन बजे strategy वापस लाइव हो जाएगी और साढ़े नौ बजे नौ पंद्रह पे जब भी मार्केट ओपन होती है, नौ पंद्रह पे मार्केट ओपन होते ही strategy एक्टिव हो जाएगी और एक्टिव होते ही वो अपना काम करना शुरू कर देगी। तो यहाँ पर आप अगर आ, काम कर रहे हैं stock market के अंदर तो ये बारह आवर डाल के रखिए, ये सूटेबल रहेगा आपके लिए। अगले दिन जैसे ही मार्केट ओपन होगी strategy आपको लाइव मिलेगी, बिल्कुल आपके ऑर्डर लेने के लिए तैयार रहेगी। अब यहाँ पर दोस्तों देखिए कि चेक कंडीशन वाला यहाँ पर एक कॉलम दिया गया है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर आपको ये डालना है कि कब वो चेक करेगा, यानी अगर कॉन्टीन्यूसली आपको चेक कराना है तो आप कॉन्टीन्यूसली पे क्लिक कर सकते हैं, वो कॉन्टीन्यूसली कंडीशन चेक करते रहेगा जो भी आपने कंडीशंस यहाँ डाली है। अब इसमें आप डाल सकते हैं कि कैपिटल रिक्वायर्ड, अगर आपको ये strategy बेचनी है यानी सेल करनी है तो सेल करने के लिए आप यहाँ पर कैपिटल डाल सकते हैं। जब आप यहाँ पर कैपिटल डालेंगे तो आपको पता लगेगा जो भी आपकी strategy ले रहा है, सब्सक्राइब कर रहा है, तो उसको पता लगेगा कि कितनी कैपिटल की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो वो आप यहाँ डाल सकते हैं। कुछ भी डाल लीजिए, इससे आपकी strategy पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उसके बाद take trade, start condition check after exchange open. काफ़ी लोग होते हैं जो स्टार्टिंग में जो बहुत तेज़ फ्लक्चुएशंस होती है उससे बचना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं कि 10 मिनट बाद कंडीशन चेक करना शुरू करें और मार्केट क्लोज होने के 10 मिनट पहले अपनी कंडीशन जो है आ, वो चेक करना बंद कर दें। तो जो स्टार्टिंग और एंड की जो फ्लक्चुएशंस होती है उससे बचने के लिए है। दोस्तों अगर आपको यहाँ पर रोल ओवर के जो सेटिंग है वो आपको डालनी है, आप यहाँ डाल सकते हैं। अब यहाँ पर आगे मार्केट प्लेस की सेटिंग ये क्या होती है, मार्केट प्लेस मतलब जब आप अपनी strategy बेच रहे हो, पूरा मार्केट प्लेस होता है tradetron का, तो उसके अंदर आप strategy में क्या क्या जो भी कंडीशन है आप अपनी लगा सकते हैं। strategy को पब्लिक करना है येस और नो आप यहाँ डालिए, और इसमें आप डाल सकते हैं कि मिनिमम कितना, यानी वन एक्स का मतलब होता है एक लॉट, और जैसे जैसे जो लॉट इंक्रीज़ करने हैं तो टू एक्स थ्री एक्स यानी थ्री लॉट फोर लॉट, और मैक्सिमम कितने लॉट रख सकते हैं वो आप रख सकते हैं। आ, आपको इनवॉइसेस वगैरह अगर आपकी कोई फ़ीस है तो यहाँ पर आप फिक्स्ड फीस रख रख सकते हैं, और अगर आप प्रॉफिट बेस रखना चाहते हैं तो आप परसेंटेज रख सकते हैं कि इतने प्रॉफिट पे मुझे इतना परसेंटेज चाहिए। अगर आपने दस परसेंट रखा तो जितना जो यूज़र है उसको प्रॉफिट आएगा उसका टेन परसेंट आपको मिल जाएगा। इसके बिहाफ पर ये जो चीज़ें आपको यहाँ रख रख करके आप अपडेट कर सकते हैं। ये काम तब होगा जब आप मार्केट प्लेस में इस strategy को लगाएंगे। साथ ही साथ अगर आप पहली बार tradetron पर आ रहे हैं तो आपके लिए एक ऑफर है। अगर आप फर्स्ट जैन से पहले, जो हमारा नया साल आ रहा है 2021, फर्स्ट जैन 2021, फर्स्ट जनवरी 2021 से पहले प्लान लेते हैं tradetron का, तो सेवन डेज़ का आपको एक्स्ट्रा जो है वैलिडिटी मिलेगी। आप सेवन डेज़ तक एक्स्ट्रा इसको यूज़ कर पाएंगे। तो अगर आप अभी लेना चाहते हैं और इन फ्यूचर लेना चाहते हैं तो इससे अच्छा है कि आप इसको अभी लें, ताकि आप वो सेवन डेज़ का जो एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको मिल रही है आप उसको एंजॉय कर सकें। तो इस तरीके से दोस्तों ये पूरी strategy डिज़ाइन की गई है, किस तरीके से क्या-क्या काम होता है वो आपको बताया है ताकि आपको समझ में आए कि किस तरीके से strategy बनती है। साथ में अगर ये strategy आपको मार्केट प्लेस में चाहिए फ्री ऑफ कॉस्ट मेरी तरफ से, तो इस वीडियो के ऊपर दमदार लाइक चाहिए मुझे और दमदार कमेंट्स करके मुझे बताना आप कि मुझे ये strategy फ्री ऑफ कॉस्ट चाहिए मार्केट प्लेस में tradetron के, ताकि आप फ्री में इसको यूज़ कर पाए। और जैसे ही मेरे दस हज़ार लाइक्स कंप्लीट हो जाएंगे वैसे ही ये strategy हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट tradetron के मार्केट प्लेस में देंगे, जिसमें हम कोई पैसा आपसे नहीं लेंगे, कोई चार्ज नहीं करेंगे, और फ्री ऑफ कॉस्ट ये strategy आप मार्केट प्लेस में सब्सक्राइब कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं कि कैसे ये काम करते हैं इन फ्यूचर, और उसके बिहाफ पर अपना trading डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या करना है। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो strategy हमने बताई है ये तो स्ट्रेडल के ऊपर है। अगर आपको कोई सुपर ट्रेंड वाली, एमएसीडी वाले, RSI वाली strategy चाहिए तो वो किस तरीके से बन सकती है। तो आप यहाँ देखिए नीचे आएंगे सबसे नीचे, और यहाँ पर देखिए strategy टेम्पलेट करके एक option दिया गया है बिल्कुल नीचे। तो यहाँ पर हम इसको क्लिक करते हैं तो यहाँ पर लॉट्स ऑफ फ्री strategy मिलती है।
और इन strategy के अंदर आप अपनी कस्टमाइजेशन करके एज it is use कर सकते हैं, अपना नाम डाल सकते हैं और इसके ऊपर जो भी कस्टमाइजेशन करनी है कर सकते हैं। कस्टमाइजेशन करके आप इसको मार्केट प्लेस पे सेल आउट भी कर सकते हैं। कोई भी strategy, बहुत सारी ऑप्शंस की strategy आपको मिल जाएगी, बहुत सारी ट्रेंड फॉलोइंग strategy मिल जाएगी, बहुत सारी आपको ब्रेकआउट ब्रेकडाउन वाली strategy मिल जाएगी। आप एज it is इनको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि कोई भी मैं एक strategy यहाँ पर क्लिक करता हूँ, आप उसको डुप्लीकेट करिए और पूरी strategy को समझ लीजिए कि क्या है और जो भी इसके अंदर कस्टमाइजेशन करनी है, यानी आपकी मिलती जुलती strategy है इससे, तो वो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ क्लिक करा एम ए सी डी क्रॉसओवर वाली strategy और यहाँ पर देखिए जो strategy आप यहीं से डुप्लीकेट करेंगे, डुप्लीकेट करके आप इसके अंदर जो भी एडिट करना है बिल्कुल वैसा ही option आ जाएगा जैसा अभी हमने बताया था अपनी strategy के अंदर। बिल्कुल सेट आ जाएंगे, सेट नंबर वन आ जाएगा, रिपेयर वंस आ जाएगा। आप उसके अंदर जो भी कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं कर सकते हैं और इसके अंदर जो strategy है इसकी क्या परफॉर्मेंस है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपकी कोई strategy ऐसी है जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, अब नहीं समझ में आ रहा कैसे क्रिएट करें, या कोई strategy ऐसी है जिसको आपको समझ ही नहीं आ रहा कैसे क्रिएट करें, चाहे वो सिंपल भी है, तो आप क्या कर सकते हैं, तो आप tradetron को मेल कर सकते हैं। मेल करके अपनी पूरी strategy उनको बता सकते हैं कि मेरी ये strategy है और tradetron आपको उसको एक चार्ज बता देगा और वो चार्ज लेकर के आपको वो strategy बना करके दे देगा, डिज़ाइन करके दे देगा, फिर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप उसको मार्केट प्लेस पे बेच भी सकते हैं, उसके ऊपर पूरा आपका राइट होगा और आप उसको चार्ज कर सकते हैं जो भी आपको चार्ज करना है। अगर कोई कॉम्प्लिकेटेड आपकी strategy है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, तो वो strategy भी tradetron आपको बनाकर देगा, लेकिन ऑब्वियसली जितनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड strategy होगी उतना ज़्यादा वो आपसे चार्ज करेगा, राइट। तो आप tradetron को मेल करिए, अपनी strategy बताइए और वो आपसे कांटेक्ट करेंगे और आपसे वो strategy का जो भी डिज़ाइन होगा उसको रेडी करके आपको दे देंगे और आप उसके बाद जो मर्जी करिए उस strategy का, राइट। तो ये था दोस्तों tradetron के अंदर strategy कैसे बनाएं। काफ़ी हद तक आपको समझ में आया होगा किस तरीके से स्ट्रक्चर tradetron का काम करता है। इससे रिलेटेड कोई क्वारी हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये वाली जो strategy जो हमने बनाई है, अगर ये strategy आपको चाहिए मार्केट प्लेस के अंदर तो मुझे इस वीडियो के अंदर चाहिए दस हज़ार लाइक। अगर वो मुझे मिल जाते हैं तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट tradetron के मार्केट प्लेस पे हम डाल देंगे और उसको आप फ्री में यूज़ करिए, हम उसके ऊपर कोई भी चार्ज नहीं करने वाले। चलिए यही था आज की वीडियो में, मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।